क्रिश्णवाणी संतान चंचल मन्द के कारण कभी कभी ये भोल जाती है कि उसके अपराद पाप कर्मों का डंड केवल उस तकी सीमित नहीं रहता उसके पाप कर्मों का फल उसके माता पिता को भी भोगना पड़ता है श्री क्रिश्णी कहते हैं जैसे चोट केवल एक उंगली में लगती है लेकिन तकलीब पीड़ा पूरे शरीर को होती है ठीक इसी प्रकार गलती भूल परिवार में किसी एक सदस्य से होती है लेकिन उसका प्रभाव परिणाम पूरे परिवार को सहना पड़ता है इसलिए मनिश्य को कोई भी कर्म करने से पहले एक बार विचार कर लेना चाहिए कि वो जो कर रहा है या करने जा रहा है उसमें उसका या उसके परिवार का अहीत तो नहीं है